और वहीं क्रिकेट के बाद बात करते हैं चेस यानी शतरंज की। पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड में स्वर्ण पदक की झड़ी लगाने वाली vantika agrawal का क्या है अगला लक्ष्य और उनको अपनी इस कामयाबी में किसका साथ मिला, साथ ही वंतिका की नज़र में देश कैसे बन रहा है शतरंज की महाशक्ति, इस सब पर विस्तार से उनसे खास बात की हमारे संवाददाता गौरव कुमार ने।
हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित 45वें शतरंज ओलंपियाड में भारतीय दल ने इतिहास रचा। भारत की महिला और पुरुष दोनों टीमों ने स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया और इस वक्त हमारे साथ महिला टीम की एक सदस्य vantika agrawal हैं, जिन्होंने व्यक्तिगत और टीम दोनों ही इवेंट में गोल्ड मेडल को अपना बनाया। तो वंतिका, सबसे पहले तो आपको ढेर सारी बधाई, लेकिन इसके साथ ही हम ये भी जानना चाहेंगे कि एक पूरा जो चेस के जो एक देश में एक नया आयाम आपने अपनी सफलता से ला दिया है, कैसे देखती हैं अपनी खुद की इस सफलता को, और ये जो सफलता है वो किस तरह का एक चेंज ओवर जो है वो अब देश में लाएगी चेस गेम को लेकर के?
ये जो सफलता है इसके बाद आई थिंक और बहुत सारे लोग चेस शतरंज खेलने की कोशिश करेंगे, ये इसको सीखने की कोशिश करेंगे। मैं पहले भी बहुत मेडल जीत चुकी हूँ, बट हमें तब इतने सालों में भी इतना लोग नहीं पहचाने। मुझे खुद बताना पड़ता था सबको कि अरे मैं जीत के आई हूँ, फिर भी तो लोगों को लगता था अरे कौन सा स्कूल इवेंट जीता है या क्या जीता है। बट अब जब खुद ही अखबारों में छप रहा है हर जगह, लोग मुझे खुद, मुझे किसी को बताना नहीं पड़ रहा, सब मैसेज कर रहे हैं खुद, तो मुझे बहुत ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है। और मुझे ये भी खुशी है कि मैंने जब टीम, मुझे टीम इंडिया को मेरी ज़रूरत थी तो मैं कुछ उनके काम आई।
पढ़ाई के साथ साथ चेस को भी लगातार, अ, खेलते रहना, चेस में फोकस बनाए रखना, टूर्नामेंट्स पे फोकस बनाए रखना, ये कितना कठिन था?
ये बिल्कुल भी आसान नहीं था। मैं अपनी मम्मी को धन्यवाद, माँ को धन्यवाद करना चाहूँगी क्योंकि वो हमेशा ही मेरे साथ दोनों चीज़ों में थी। जब, अ, मैं जब से स्टार्ट किया चेस खेलना, मैं 8 साल की थी, तब से 12-13 साल से वो हर टूर्नामेंट, हर जो टूर्नामेंट है मेरे साथ ट्रैवल किया और पढ़ाई में वो खुद सी है और उन्होंने अपना च-, करियर, अ, मेरे लिए सेक्रीफाइस कर दिया।
नए तरीके से हम सामने आ रहे हैं, हमारे पास ग्रैंड मास्टर्स जो हैं वो लगातार निकल करके सामने आ रहे हैं, तो इसकी एक बड़ी वजह क्या है?
हर दिन हम देखेंगे इतने सारे युवा लोग खेलने शुरू कर रहे हैं। और पहले क्या है, पहले सब इंडिया में ही खेलते रहते थे, कोई बाहर नहीं जाता था, एक दो टूर्नामेंट मतलब बहुत कम। अब क्या है, सारे लोग ही बाहर जा रहे हैं, इंडिया से बाहर जा रहे हैं खेलने, और अब इतना मटेरियल भी अवेलेबल हो गया। पहले क्या था, सबको, अ, मतलब कुछ था ही नहीं अवेलेबल। अब इतना इंटरनेट के द्वारा कोचिंग आप ऑनलाइन किसी से, फॉरेन से, कहीं से किसी से भी ले सकते हो। इतना इंजन, कंप्यूटर वगैरह इंजन्स भी आ गए, आप उससे एनालाइज कर सकते हो और बहुत सारा मतलब चीज़ें अवेलेबल भी हो गई है।
तो ये हैं vantika agrawal, अ, जिनका साफ तौर पर कहना है कि, अ, देश में शतरंज का जो खेल है वो लगातार करवट जो है वो ले रहा है और इसकी एक बड़ी वजह उनकी नज़र में है कि जिस तरह से अब ट्रेनिंग के लिए बाहर जाते हैं, इसके साथ ही साथ जो टूर्नामेंट्स हैं उसका जो एक्सपोजर लगातार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मिलता है वो कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट होता है और उसके चलते देश में जो है वो एक शतरंज के खेल में एक नई क्रांति जो है वो देखने को मिल रही है। कैमरामैन आलोक के साथ मैं गौरव कुमार, DD news, नोएडा।